शंकर भाई एन्वगेट नमस्कार उपसभब पती जी आपने मुझे बोलने का मौका दिया सब 31 मार्च 2017 को गुजरात राजियों विधान सबा ने राजियों में गाई सरक्षन कानूनों में संसोधन किया है नएक कानून के तहत गौव हतिया की सजा साथ साल के कारावास से बढ़ा कर आजीवन कारावास और पांच राख रूपिये तक जुर्मान में बदल दिया गया है यह संसोधन 1954 के गुजरात पसू सरक्षन कानून के तहत किये गये है इसके अनुसार गव हतिया या हतिया के लिए गायों को एक जग़ से दूसरे जग़े ले जाना और गव मास रखना गेर जामानती अबरात हो गया है इसी तरह जहां हमारे देश में जम्मू कास्मीर में रखुमती समाज की वस्ति यादा है वहाँ भी अभी क्या कानून चल रहा है ए में आपके माध्यम से सर्दन को कहना चाहता हूँ गुजरात में हालिया संसोदन के पहले जम्मू कास्मीर जैसे मुस्लिम प्रभूतो वाले राजिय में गव हत्या के खिलाप सबसे सक्थ कानून मौजूद था कानून 1932 में रणवीर डंड सहिता के तहत लागू किया गया था जो डोगरा सासत रणवीर सी के सासन काल के दोरान तियार किया गया था इस कानून अभी जम्मू कास्मीर में लागू है कानून के तहत गव हत्या एक सगनेई और गेर जमनती अबरात है कानून तोरने के जुर्म में 10 साल तक की जैल और पसू की कीमत से 5 गुना तक का जुर्माना देना पड़ता है जम्मू कास्मीर में गाय की कीमत कहीं लाग तक हो गई है मैं सभापती जी आपके माधियम से गाय के जो फाइदे होते है गाय के पालन के लिए गव पालन को दो फाइदे होते अर्थूपार्जन और आरोग्यवर्धन हमारे भारतिय नक्सल की गायों में गुजरात में गीर गाय पाई जाती है उसका दूद और उसका गोखल याने गव मुत्र और गोबर बहुत किमती है इस गीर गाय के दूद से ही पोजीटिव याने कैंसर जैसा और गंभीर बिमारियों में जिसका आज तक पुरे दुनिया में कैंसर नाम सुन के आदमी काम जाता है वो कैंसर मिटाने की आज तक भी इस आधुनिक युग में भी उसकी मिटाने की कोई दवा पाई नहीं गई लेकिन गव मुत्र से मैं ताज का साक्सी हूँ इसलिए बोल रहा हूँ कि गव मुत्र से पहला या दूसरा स्टेज में कैंसर होता है तो हंड्रेट पर्शन गव मु इसलिए में ताज का साक्सी बनके में आपकी वज़े से सदन को कहना चाहता हूँ और दूसरा कि सर आज खाधन्य एन सब्जी और अनाज में प्यदावर बढ़ाने के लिए हर किसान ज्यादा फाइदा पाने के लिए केमिकल युक्त फर्टिलाइजर और विलाइती खाद का उपयोग कर रहे है इससे ज्यादा क्या होता है कि हमारी जो उर्लोगता है जमिन की उसकी देरे देरे उर्लोगता खत्म हो जाती है और सब्जी और खाधन्य की गुनोता भी बहुत ही खराब होती है और सब अलग- और रिचस में ये पाया गया है कि गव खौल और दूद गव दूद और गोबर और इसकी सास और पंच गव्य की मिश्टन के संटकाव से फसोलों में संटकाव से परीपूर्ण और आरग्यप्रद खादानिया एम सब्जी मिलती है जिसको हम और्गनिक फूर कहते हैं दुसरा सभापती जी आपके माध्यम से में ये कहना चाहता हूँ कि खाली गव मुत्र और गोबर इतना किमती है कि गव अर्ग आज भी में कम से कम सभापती में 10 साल से सुबह में एक लिटर गुनगुना पानी में 10 एमेले गव मुत्र का अर्ग पीता हूँ और दोपर का कुछ लेता है आज मेरी काई सेवंटी इला सिक्सी स्थी फाइड शिक्सी स्थी या सो गई है तिर भी मुझे कुछ आज तक कुछ रोग हुआ नहीं एक जीता जाकता लाखला है और मेरी आपको एक कहने के बादा है वोबर में से साबून बनता है वो साबून उसको पालने के बाद दूद का पैसा मिलता है लेकिन गाय दूद नहीं देती है ने वह आदमी भी गाय रखे ने तो गव मुत्रव और गोबर में से उतकी किमत मिल जाती है उसको रखने में उसनों भी फाइदा होता है और गाय आज कल ये एक फैसन हो गई है गाय काटना खाना गाय को पकड़के इतना तडपा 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 के मारते है यूट्यूब में और वाट्शेप में भी हमने सभी यहां बैठे सभी ने वीडियो देखी होगी ऐसा क्यों गाय हमारी हमारे सास्तों में भी लिखा है हमारे वेदों में भी लिखा है कि गाय हमारी माता ह तो गलित लिखा है वेदों में सास्तों में गाय हमारी माता क्यों कहे गई कि वहाँ हमारे सास्तों में वेदों में लिखा है कि गाय के सरीर के अंदर 33 करोड देवताओं का वास है इसकी लिए हमने गाय को माता कही है और गाय को बचाने के लिए हमारे इतियास में हमारे स्चत्रियों में राजपूतों ने राज़ों ने अपने बलिदा दिया है गाय को बचाने के लिए तो सब गलत हैं गाय नहीं बचेगी तो मेरे इसाब से हिंदुस्तान को बचाने वाला कोई नहीं गहेगा गाय को बचाने ही पड़ेगी, जिस आंगन में गाय बांदी होती है, सभापती जी, उस परिवार में रोग का जन्तो अपने आप नास हो जाता है, उसके स्वासो स्वास में इतनी ताकत है, जो स्वास लेती है, जो स्वास बार निकलती है, इसमें इतनी ताकत है, कि कोई भी गाई रखने वाला कोई आदमी दुखी हो मुझे एक एना है कर दिश्ण भगवान के पास गाई पीछे क्यों रखी जाती है भगवान ने भी उसको शनमान दिया है मांग दिया है तो साथ सभापती जी मेरा आप शे एक एना है कि गाई को बचाना चाहिए और गाई का रखरकाओ करना चाहिए और गाई के पेट से पैदा हुआ बचला भी अभी तो प्यांत्री खेती आ गई पहले इसके बच्चे से हम बेल बना के उसकी खेती करते थे तो इसका है हमारे उपर है और यह कुझे काम है और मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि आज भी कुरे विश्ओ में वह मीं ज्यादा से ज्यादा दूद उत्artन करता है तो ब्राजिल देशे तो बॉर जी देश क्यों दूद बशान करता है इसका इतिया से नहारे यह बागPad में से गीर गाई का अक्सले चाहरे और ब्राजिल में उसका विकास किया आप अर्टी स की आज आपार एशी हमारी वावना है स्री मारेश कोदार थेंक यू आपाट जो अबाशा दे रहे हैं इसे पूरी तरह सहमत है गाय का सवरक्षण होना चाहिए गाय को बचाना है जाए गाय अच्छी चीजे सब के लिए बहुत फायदे मंदे लेकिन ये सलाह जो है गुवा के मुख मंत्री मरूबर परिकर को क्यो नहीं देते हैं यूदी की पाटी की अब टो गटेब इसके कम नहीं चलेगा अगर वह जो है परिकर साब तो माने तो मौन अच्छा रहेगा हम तो सभ्षा रहेगा हम तो शुक्ला जी बाटिये मांगेट पोड़ार इस पीकिंग अम मैंने शुक्राजी बैटिये, मागेश पोडार, बोलिये, इननोंने जाए बच्छारा सिर्बल क्यों रखा है, मागेश पोडार,